प्यारे बच्चों, JCERT के डीजी स्कूल में आप सबका स्वागत है। मैं गणेश कुमार आज की इस वीडियो में क्लास एट के विज्ञान के पाठ छः बल तथा दाब के अभ्यास प्रश्न पर चर्चा करूंगा। इस अभ्यास में कुल 25 प्रश्न है, तो जाहिर सी बात है वीडियो थोड़ी लंबी होगी। आप सबों से अनुरोध होगा वीडियो को अंत तक जरूर देखें, तभी आप इसका पूर्ण लाभ ले पाएंगे। और अगर आपके मन में कोई प्रश्न हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। तो फिर देर ना करते हुए चलिए अभ्यास प्रश्नों को हल करना शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, इनमें से सही विकल्प पर टिक का निशान लगाइए। और इसमें से जो पहला प्रश्न है वो है, शुष्क मौसम में बालों में कंघी करने पर वह बिखर जाता है, इसके लिए कौन सा बल उत्तरदायी है? और आपके सामने ऑप्शन है क गुरुत्व बल, ख स्थिर विद्युत बल, ग घर्षण बल, घ चुंबकीय बल। और इसका सही उत्तर है ख स्थिर विद्युत बल। शुष्क मौसम में जब बालों में कंघी करते हैं तो स्थिर विद्युत बल के कारण ही बाल बिखर जाते हैं। दूसरा प्रश्न है, निम्नलिखित बलों में कौन सा संपर्कित बल है? ऑप्शन है क गुरुत्व बल, ख चुंबकीय बल, ग स्थिर विद्युत बल, घ घर्षण बल। और इसका सही उत्तर है घ घर्षण बल। संपर्कित बल उस बल को कहते हैं जो भौतिक संपर्क के द्वारा लगता है, और इन चारों बलों में से घर्षण बल ही है जो संपर्कित सतहों के बीच कार्य करता है। अब चलिए हम लोग दूसरे प्रश्न की ओर चलते हैं। हमारा दूसरा प्रश्न है, रिक्त स्थानों को भरिए। और इसमें पहला है, एक आवेशित वस्तु अनावेशित वस्तु को खाली स्थान करती है। तो इस खाली स्थान में क्या भराएगा? देखिए, आवेशित वस्तु अनावेशित वस्तु को आकर्षित करती है, तो हम यहाँ भरेंगे आकर्षित। दूसरा है, एक चुंबक का उत्तरी ध्रुव दूसरे चुंबक के उत्तरी ध्रुव को खाली स्थान करता है। तो हम सभी जानते हैं कि चुंबक के समान ध्रुवों के बीच प्रतिकर्षण होता है और असमान ध्रुवों के बीच आकर्षण होता है। तो यहाँ पर क्या होगा? प्रतिकर्षण। तो हम क्या लिखेंगे खाली जगह पर? यहाँ लिखेंगे प्रतिकर्षित। तीसरा, वस्तु पर कार्यरत बल उसकी अवस्था तथा खाली स्थान में परिवर्तन कर सकता है। देखिए, हम लोगों ने बल के प्रभाव को पढ़ा है कि बल लगाने से किसी वस्तु के अवस्था या आकृति में परिवर्तन हो सकता है। तो यहाँ पर हम क्या भरेंगे? आकृति।
चौथा, बल का मात्रक खाली स्थान है। बल का मात्रक क्या है? बल का मात्रक होता है न्यूटन। तो खाली स्थान में क्या भरेंगे? न्यूटन। पांचवा, एकांक खाली स्थान पर कार्यरत बल दबाव कहलाती है। हम सभी दाब का परिभाषा जानते हैं। एकांक क्षेत्रफल पर लगने वाले बल को दाब कहते हैं। तो यहाँ पर हम क्या भरेंगे? क्षेत्रफल। छठा, द्रव में दबाव गहराई के बढ़ने से खाली स्थान है। देखिए, जब किसी द्रव में गहराई को बढ़ाते हैं तो जैसे जैसे द्रव की गहराई बढ़ती है वैसे वैसे उसका दबाव भी बढ़ता है। तो इसमें हम क्या भरेंगे? बढ़ता। सातवां, धनुष को खींचने के लिए धनुर्धर बल लगाता है, जिसके कारण इसकी खाली स्थान में परिवर्तन होता है। तो जब कोई धनुर्धर धनुष पर बल लगाता है तो उस धनुष के आकृति में परिवर्तन होता है। तो हम यहाँ पर क्या भरेंगे? आकृति। आठवां, धनुष को खींचने के लिए धनुर्धर द्वारा लगाया गया बल खाली स्थान बल का उदाहरण है। तो देखिए, बहुत प्रकार के बल होते हैं। तो जब धनुर्धर उस धनुष पर बल लगाता है तो वह अपने मांसपेशीय बल का उपयोग करता है। तो यहाँ पर खाली स्थान में क्या भरेंगे? मांसपेशीय बल। नौवां, तीर के गति की दिशा में परिवर्तन के लिए खाली स्थान बल उत्तरदायी है। देखिए, जब धनुर्धर धनुष से तीर को चलाता है तो तीर गति करती है, लेकिन कुछ दूर जाने के बाद धीरे-धीरे तीर जमीन की तरफ गिर जाती है। तो जमीन की तरफ गिराने के लिए कौन सा बल उत्तरदायी है? गुरुत्व बल। तो यहाँ पर खाली स्थान में क्या भरेंगे? गुरुत्व। अब चलिए हम लोग बात करते हैं तीसरे प्रश्न पर। हमारा तीसरा प्रश्न है, जब बैलून में हवा भरी जाती है तो उसके आकार एवं आकृति में परिवर्तन क्यों होता है? देखिए, इसका उत्तर होगा कि जब बैलून में हवा भरी जाती है तो हवा बैलून के दीवार पर चारों ओर दबाव आरोपित करती है या दाब लगाती है। इसी कारण से बैलून के आकार एवं आकृति में परिवर्तन होता है। चौथा प्रश्न है, किसी वस्तु पर कार्यरत बल को दोगुना कर दिया जाए तो उस वस्तु पर आरोपित दबाव किस प्रकार परिवर्तित होता है? उत्तर होगा, किसी वस्तु पर कार्यरत बल को दोगुना कर देने पर उस वस्तु पर आरोपित दबाव भी दोगुना हो जाता है।
थोड़ा सा हम लोग इसकी व्याख्या कर लेते हैं। जैसे मान लेते हैं एक वस्तु है और उसके सतह का क्षेत्रफल है ए और उस पर बल लगा F। इस स्थिति में उस पर लगने वाला दाब मान लेते हैं P1, तो P1 बराबर हो जाएगा F बटा ए। अब चलिए हम लोग बात करते हैं दूसरी स्थिति का कि वस्तु वही है, उसका क्षेत्रफल उतना ही है, लेकिन इस बार जो लगने वाला बल है वह पहले वाले बल का दोगुना हो जाए, मतलब इस बार हो जाए टू एफ। तो इस स्थिति पर दाब कितना होगा, मान लेते हैं इस स्थिति में दाब होगा P2, तो P2 बराबर हो जाएगा टू एफ बटा ए बराबर टू एफ बटा ए। अब देखिए एफ बटा ए तो P1 है, तो हम इसको लिख सकते हैं टू पी वन। इसका मतलब P2 जो होगा वह टू पी वन के बराबर होगा, मतलब दूसरी स्थिति का जो दाब है वह पहली स्थिति के दाब का दो गुना है। ठीक है, अब चलिए हम लोग बात करते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा पांचवा प्रश्न है, उस राशि का नाम बताइए जिसका मात्रक न्यूटन है। तो आप सभी जानते हैं बल का मात्रक न्यूटन होता है, तो इसका उत्तर क्या होगा, उस राशि का नाम होगा बल। छठे प्रश्न में बात करते हैं। हमारा छठा प्रश्न है, विपरीत दिशा में कार्यरत बलों F1 तथा F2 का परिणामी बल कितना होगा। उत्तर क्या होगा, विपरीत दिशा में कार्यरत बलों का परिणामी F1 तथा F2 के अंतर के बराबर होगा। आप मेरे स्क्रीन पर देखिए, अगर कोई वस्तु हो और उस वस्तु पर दो बल F1 तथा F2 एक दूसरे के विपरीत दिशा में कार्यरत होंगे तो परिणामी बल F1 और F2 के अंतर के बराबर होगा, और इस परिणामी बल का जो दिशा होगा F1 और F2 में से जो भी बल बड़ा होगा उसी के दिशा में होगा। हमारा सातवां प्रश्न है, जब किसी वस्तु को ऊंचाई से गिराया जाता है तो उसकी चाल लगातार बढ़ती है, चाल में परिवर्तन करने वाले बल का नाम बताइए। उत्तर होगा, जब किसी वस्तु को ऊंचाई से गिराया जाता है तो उसकी चाल लगातार बढ़ती है, चाल में परिवर्तन करने वाले बल का नाम है गुरुत्व बल, क्योंकि इसी गुरुत्व बल के कारण वस्तु नीचे की ओर गिरती है। आठवां प्रश्न है, जब कंघी को सूखे बाल से रगड़ा जाता है तो वह कागज़ के छोटे-छोटे टुकड़ों को आकर्षित करता है, इस प्रक्रिया में कौन सा बल कार्यरत है? उत्तर होगा कि जब कंघी को सूखे बालों से रगड़ा जाता है तो वह कागज़ के छोटे-छोटे टुकड़ों को आकर्षित करता है, इस प्रक्रिया में स्थिर विद्युत बल कार्यरत है। नौवां प्रश्न है, जमीन पर बिखरे लोहे के पिन को इकट्ठा करने के लिए कौन से बल का उपयोग किया जाता है? उत्तर है, जमीन पर बिखरे लोहे के पिन को इकट्ठा करने के लिए चुंबकीय बल का उपयोग किया जाता है। दसवां प्रश्न, एकांक क्षेत्रफल पर कार्यरत बल को क्या कहते हैं? उत्तर है, एकांक क्षेत्रफल पर कार्यरत बल को दाब कहते हैं। दाब को P से दिखाते हैं। P बराबर हो गया बल बटा क्षेत्रफल।
ग्यारह नंबर, क्या द्रव द्वारा लगाया गया दबाव आधार के क्षेत्रफल पर निर्भर करता है? उत्तर, नहीं, द्रव द्वारा लगाया गया दबाव आधार के क्षेत्रफल पर निर्भर नहीं करता है। बारह, क्या द्रव का दाब गहराई पर निर्भर करता है? कैसे? हाँ, द्रव का दाब गहराई पर निर्भर करता है। जैसे जैसे गहराई बढ़ती है वैसे वैसे द्रव का दाब भी बढ़ता है। चलिए हम लोग चलते हैं अब अगले प्रश्न की ओर। तेरहवां प्रश्न, बल के विभिन्न प्रभावों का उल्लेख कीजिए। उत्तर, बल के विभिन्न प्रभाव निम्नलिखित हैं। पहला, बल लगाकर किसी विराम वाले वस्तु को गतिशील किया जा सकता है। दूसरा, बल लगाकर किसी गतिशील वस्तु को विराम में किया जा सकता है। तीसरा, बल लगाकर किसी वस्तु के चाल में परिवर्तन किया जा सकता है। चौथा, बल लगाकर किसी गतिशील वस्तु की दिशा में परिवर्तन किया जा सकता है। तो ये सब बल के प्रभाव हैं। अब चलिए हम लोग बात करते हैं अगले प्रश्न की। हमारा अगला प्रश्न है चौदहवां प्रश्न, बल के विभिन्न प्रकारों का वर्णन कीजिए। तो उत्तर है, बल मुख्यतः पांच प्रकार के होते हैं। पहला मांसपेशीय बल, दूसरा घर्षण बल, तीसरा चुंबकीय बल, चौथा स्थिर विद्युत बल और पांचवा गुरुत्वाकर्षण बल। मांसपेशीय बल क्या होता है? जीव जंतुओं के मांसपेशी द्वारा लगाए गए बल को मांसपेशीय बल कहते हैं। घर्षण बल, तो जब कोई वस्तु किसी दूसरी वस्तु के सतह पर गति करती है तो दोनों वस्तुओं के संपर्क सतह पर गति के विपरीत दिशा में एक बल लगता है जो गति का विरोध करता है। इसी बल को घर्षण बल कहते हैं। चुंबकीय बल, किसी चुंबक के द्वारा लोह चुंबकीय पदार्थों जैसे लोहा, निकल, कोबाल्ट पर लगाया गया बल चुंबकीय बल कहलाता है। स्थिर विद्युत बल, जब कोई स्थिर आवेश किसी दूसरे स्थिर आवेश पर कुछ दूरी से सीधे संपर्क के बिना बल लगाता है तो इस बल को स्थिर विद्युत बल कहते हैं। गुरुत्वाकर्षण बल, न्यूटन के अनुसार इस ब्रह्मांड की प्रत्येक वस्तु दूसरे वस्तु को एक बल लगाकर अपनी ओर आकर्षित करती है। इस बल को गुरुत्वाकर्षण बल कहते हैं।
अगला प्रश्न है।
मांसपेशीय बल क्या है, इसका एक उदाहरण दीजिए। मांसपेशीय बल, जीव जंतु के मांसपेशी द्वारा लगाए गए बल को मांसपेशीय बल कहते हैं। जैसे जब हम किसी वस्तु को उठाते हैं तो हम मांसपेशीय बल का प्रयोग करते हैं। जब कोई घोड़ा किसी गाड़ी को खींचता है तब वह मांसपेशीय बल का प्रयोग करता है।
सोलहवां प्रश्न, बल क्या है? संपर्कित बल तथा असंपर्कित बल की परिभाषा दीजिए। उत्तर है, बल धकेलने अथवा खींचने की वह प्रक्रिया है जो किसी वस्तु पर लगकर उसकी अवस्था में परिवर्तन करता है अथवा परिवर्तन करने का प्रयास करता है। बल मुख्य रूप से दो प्रकार के होते हैं, संपर्कित बल और असंपर्कित बल। संपर्कित बल जब एक वस्तु दूसरे वस्तु पर सीधे भौतिक संपर्क के द्वारा बल लगाता है तो उसे संपर्कित बल कहते हैं, जैसे मांसपेशीय बल, घर्षण बल संपर्कित बल के उदाहरण हैं। असंपर्कित बल जब एक वस्तु के द्वारा दूसरे वस्तु पर कुछ दूरी से बिना सीधे संपर्क के बल लगाया जाता है तो उसे असंपर्कित बल कहते हैं, जैसे चुंबकीय बल, स्थिर विद्युत बल, गुरुत्वाकर्षण बल इत्यादि असंपर्कित बल के उदाहरण हैं। हमारा अगला प्रश्न है, संतुलित बल तथा असंतुलित बल क्या है? संतुलित बल जब किसी वस्तु पर कार्यरत अनेक बलों का परिणामी बल शून्य हो तो उन बलों को संतुलित बल कहते हैं। जबकि असंतुलित बल क्या है? जब किसी वस्तु पर कार्यरत अनेक बलों का परिणामी बल शून्य नहीं हो तो उन बलों को असंतुलित बल कहते हैं। संतुलित बल विरामावस्था में स्थित वस्तु को गतिशील नहीं कर सकता है, जबकि असंतुलित बल विरामावस्था में स्थित वस्तु को गतिशील कर सकता है। अठारहवां प्रश्न है, एक धारदार चाकू धारहीन चाकू की अपेक्षा वस्तुओं को आसानी से काटता है, क्यों? धारहीन चाकू की अपेक्षा धारदार चाकू का किनारा काफ़ी तीक्ष्ण होता है। जब दोनों ही चाकुओं पर समान बल आरोपित किया जाता है तब धारहीन चाकू पर क्षेत्रफल अधिक होने के कारण दाब कम उत्पन्न होता है, जबकि धारदार चाकू में क्षेत्रफल कम होने के कारण दाब अधिक उत्पन्न होता है। और यही कारण है कि धारदार चाकू धारहीन चाकू की अपेक्षा वस्तुओं को आसानी से काटता है। उन्नीसवां प्रश्न, वायुमंडलीय दबाव से क्या समझते हैं, इसका क्या कारण है? देखिए, हमारी पृथ्वी के चारों तरफ वायु का एक आवरण है, तो पृथ्वी के चारों तरफ वायु के आवरण के द्वारा जो दाब पृथ्वी पर लगाया जाता है उसे ही हम लोग वायुमंडलीय दाब कहते हैं। वायुमंडलीय दाब वायुमंडल में स्थित वायु के एकांक क्षेत्रफल पर पड़ने वाला भार वायुमंडलीय दबाव कहलाता है। वायुमंडलीय दबाव का मुख्य कारण पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल है।
बीसवां प्रश्न है, उदाहरण द्वारा यह उल्लेख करें कि दबाव कार्यरत बल के क्षेत्रफल पर निर्भर करता है। उत्तर, दबाव कार्यरत बल के क्षेत्रफल पर निर्भर करता है। क्षेत्रफल अधिक होने पर दाब कम उत्पन्न होता है और क्षेत्रफल कम होने पर दाब अधिक उत्पन्न होता है। इसे हम एक उदाहरण के द्वारा इस प्रकार समझ सकते हैं। यदि हम कुछ कीलों को एक साथ हथेली से लकड़ी के तख्ते पर दबाएंगे तो कीलें लकड़ी के तख्ते के भीतर नहीं जाएगी, लेकिन यदि हम केवल एक कील को हथेली के सहारे समान बल से लकड़ी के तख्ते पर दबाएंगे तो कील लकड़ी के तख्ते के अंदर चली जाएगी। इसका कारण क्या है? इसका कारण है कि एक कील के संपर्क सतह का क्षेत्रफल कम होने के कारण एकांक क्षेत्रफल पर लगने वाला बल अधिक होता है, जिससे कि अधिक दाब उत्पन्न होता है। और जब बहुत सारी कीलों पर बल लगाते हैं तो बहुत सारी कीलों को मिलाकर संपर्क सतह का क्षेत्रफल अधिक हो जाता है, जिसके कारण एकांक क्षेत्रफल पर लगने वाले बल का मान कम हो जाता है और इससे कम दाब उत्पन्न होता है। इक्कीसवां प्रश्न, चुंबकीय बल का प्रायोगिक उदाहरण दीजिए। उत्तर, चुंबकीय बल एक ऐसा बल है जो चुंबक के द्वारा लोह चुंबकीय पदार्थों पर लगाया जाता है। इसका एक प्रायोगिक उदाहरण इस प्रकार है। जब किसी चुंबक को लोहे की कील के सामने लाया जाता है तब चुंबक लोहे की कील को अपनी ओर आकर्षित करता है, अपनी ओर खींच लेता है। यह चुंबकीय बल का एक उदाहरण है। बाईसवां प्रश्न, घर्षण बल क्या है? घर्षण बल एक संपर्कित बल है, इसकी व्याख्या कीजिए। घर्षण बल जब कोई वस्तु किसी दूसरी वस्तु के सतह पर गति करती है तब दोनों वस्तुओं के संपर्क सतह पर गति के विपरीत दिशा में एक बल लगता है। इस बल को ही घर्षण बल कहते हैं। घर्षण बल एक संपर्कित बल है, क्योंकि घर्षण बल तभी लगता है जब दोनों वस्तुएं एक दूसरे के संपर्क में आती है। बिना संपर्क के घर्षण बल की उत्पत्ति नहीं हो सकती है। तेईसवां प्रश्न, दबाव की परिभाषा दीजिए। बल, क्षेत्रफल तथा दबाव के बीच क्या संबंध है? दबाव के मात्रक का उल्लेख कीजिए। उत्तर, दबाव प्रति इकाई क्षेत्रफल पर लगने वाले बल को दबाव कहते हैं। यदि किसी वस्तु का क्षेत्रफल ए हो, उस पर लगने वाला बल F हो तथा इससे उत्पन्न दाब P हो, तो P बराबर F बटा A, अर्थात दबाव बराबर बल बटा क्षेत्रफल।
दबाव का मात्रक पास्कल होता है। एक पास्कल बराबर एक न्यूटन बटा एक मीटर स्क्वायर, अर्थात यदि एक न्यूटन का बल एक मीटर स्क्वायर क्षेत्रफल वाले सतह पर लगता है तो इससे उत्पन्न दाब एक पास्कल के बराबर होता है। चौबीसवां प्रश्न, स्कूल बैग में चौड़ी पट्टियां लगी रहती है क्यों? उत्तर, हम सभी जानते हैं कि सतह का क्षेत्रफल जितना ज़्यादा होगा उस पर उत्पन्न होने वाला दाब उतना ही कम होगा। यही कारण है कि स्कूल बैग की पट्टियां चौड़ी होती है। स्कूल बैग की पट्टियां चौड़ी होने से उस पर लगने वाला दाब कम होता है और आसानी से बच्चे उसे एक जगह से दूसरी जगह ले जा सकते हैं। चलिए अब हम बात करते हैं इस चैप्टर के अंतिम प्रश्न पर। पच्चीसवां प्रश्न है, हवा हमारे शरीर पर दबाव डालती है लेकिन हम इसका अनुभव नहीं कर पाते हैं, क्यों? उत्तर है, हवा हमारे शरीर पर दबाव डालती है लेकिन हम इसका अनुभव नहीं कर पाते हैं। इसका कारण है कि बाहर का हवा जितना दबाव हमारे शरीर पर अंदर की ओर लगाती है, हमारे शरीर के अंदर उपस्थित हवा और रक्त भी उतना ही दबाव बाहर की ओर लगाती है, जिससे कि दोनों दबाव एक दूसरे को निरस्त कर देते हैं और हम वायुमंडलीय दबाव का अनुभव नहीं कर पाते हैं।